नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, घरों में इस्तेमाल होने वाली झाड़ू आर्थिक दृष्टि से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होती है और झाड़ू एक इंसान को करोड़पति बना सकती है और कंगाल भी बना सकती है। दोस्तों, शगुन और अपशगुन हमारे शास्त्रों में झाड़ू के उपाय से जुड़े हुए हैं। इसके उपाय करने की विधि को अत्यधिक महत्व दिया गया है। ये उनके लिए हैं जो धर्म में मानते हैं और हमारे शास्त्रों में विश्वास करते हैं, उसके जो साइंटिफिक रीजंस हैं उस पर बिलीव करते हैं। उसके अनुसार हम बताने जा रहे हैं कि झाड़ू को किस दिशा में रखना चाहिए और किस प्रकार रखना चाहिए। दोस्तों, हमारे बहुत से शास्त्रों में झाड़ू को लक्ष्मी माता और गंदी झाड़ू या टूटी फूटी झाड़ू को या गलत तरीके से रखी हुई को अलक्ष्मी से जोड़कर देखा जाता है। झाड़ू का गलत इस्तेमाल हमारे जीवन में दरिद्रता फैलाता है और सही इस्तेमाल से हमारे जीवन में सक्सेस के द्वार खुल जाते हैं। दोस्तों, अगर हमारे जीवन में बहुत सारी उथल पुथल आ रही है, अगर आपका जीवन नॉर्मल चल रहा है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर उथल पुथल आ रही है, बार बार परेशानी आपके जीवन में घर कर रही है, धन का नाश हो रहा है, वह सक्सेस के द्वार नहीं खुल पा रहे हैं, तो कुछ चीजें हमें ध्यान रखनी जरूरी हो जाती हैं कि हमारे घर में नेगेटिव एनर्जी ज्यादा हो गई है। झाड़ू उनमें से एक चीज है जो हमारे बहुत सारी नेगेटिविटी फैला सकती है या हमारे घर में पॉजिटिविटी ला सकती है। दोस्तों, गलत समय पर इस्तेमाल किया गया झाड़ू घर में गरीबी और कंगाली लाता है और दूसरी तरफ अगर झाड़ू का उपयोग एक आदमी तरीके से करें तो उसको करोड़पति भी बना सकता है। आगे बढ़ने पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा। दोस्तों, आज के समय में जब काफी लोग ऐसे हो गए हैं, मॉडर्नाइज हो गए हैं, नौकरी पेशा हो गए हैं, समय नहीं होता है, समय की मारामारी है, यूजुअली कहा जाता है सुबह सुबह को आप झाड़ू लगाएं, पर अगर आपके लिए पॉसिबल है शाम को घर में गंदगी रखना पॉसिबल नहीं है तो हम आप सभी को यही सलाह देंगे कि आप या तो सुबह सुबह थोड़ा सा जल्दी झाड़ू लगाएं, सिर्फ 10 मिनट लगते हैं झाड़ू मारने में, 10 मिनट में आप अपना घर झाड़ सकते हैं, 10 से 15 मिनट में। दोस्तों, थोड़ा जल्दी उठें और अगर आपके लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है तो आप शाम के वक्त जरूर करें, पर कचरे को घर में जो भी आपने कचरा इकट्ठा किया है कृपया शाम के बाद घर से बाहर ना फेंके। अब आपको हम बता देते हैं कौन से पक्ष में झाड़ू खरीदनी चाहिए और कौन से दिन खरीदनी चाहिए, कौन से दिन उसको बाहर फेंकना चाहिए और कौन से दिन।
नहीं झाड़ू को काम में लेना चाहिए। सबसे पहले आपको बता दें, नई झाड़ू निकालने के लिए घर में सबसे शुभ दिन होता है शनिवार। आपने उसको जब भी खरीदा हो युवली उसको खरीदना चाहिए। कड़े वारों को, कड़े वार कौन कौन से होते हैं? दो प्रकार के वार होते हैं हमारे जीवन में, कड़े वार और सोमवार। सात दिन होते हैं, सात वार होते हैं, यानी रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, कुल सात दिन है दोस्तों। और सोमवार, बुधवार, गुरुवार और ये सोमवार माने जाते हैं। इस दिन आपको झाड़ू नहीं खरीदनी चाहिए। और रविवार, मंगलवार और शनिवार ये क्रूर संख्यक वार होते हैं। इस दिन झाड़ू खरीदना विशेष लाभदायक होता है। दिवाली पर बड़े त्योहारों के दिन अगर आप झाड़ू खरीदे अपने घर में लेकर आए तो ये आपके लिए बहुत ही शुभदायक और लकी माना जाता है। तो दोस्तों, झाड़ू सदैव कड़े वारों को खरीदनी चाहिए। सौम्य वारों पर झाड़ू खरीदने से धन की हानि होती है। और नई झाड़ू जिस भी दिन खरीदे अगर पॉसिबल है तो शनिवार के दिन नई झाड़ू का इस्तेमाल करें। ये आपके लिए सबसे ज्यादा धन संपदा आगमन का स्रोत बनती है। दोस्तों, अब हम बताते हैं कौन से कोने में झाड़ू रखनी चाहिए, कौन से कोने में नहीं रखनी चाहिए। दोस्तों, हम जिसको पूजा रूम बनाते हैं, ईशान कोण हमारा जो north east corner of the house है, जिसको हम ईशान कोण कहते हैं, उसमें कभी भी झाड़ू नहीं रखनी चाहिए। वहां पे पूजन का स्थल होता है और स्पेशल पूजा रूम में आपको बिल्कुल भी झाड़ू नहीं रखनी चाहिए। वहां पर अगर आप झाड़ू रखते हैं तो आपका जो देवस्थान होता है वहां देव मन में बाधाएं आती हैं और दुर्भाग्य स्वयं चल करके आपके घर में प्रवेश कर जाता है। इसे बिल्कुल गांठ मार दें, आपको बिल्कुल भी ईशान कोण में झाड़ू नहीं रखना है। बात आती है फिर कहाँ रखें झाड़ू को, तो झाड़ू रखने का सबसे बेस्ट डायरेक्शन होता है घर का दक्षिण पश्चिम कोण, यानी कि south west corner of the house को हम नेतृत्व कोण भी कहते हैं। नेतृत्व कोण में अगर आप झाड़ू रखते हैं तो माना जाता है कि माता लक्ष्मी का आपके घर में वास होता है और ऐसा माना जाता है कि नेतृत्व कोण घर के का स्थान होता है। इसलिए नेतृत्व कोण में अगर आप झाड़ू रखते हैं तो जो मालिक होता है उसकी दिन दुगनी रात चौगुनी प्रगति होती है। अब देखते हैं घर में झाड़ू किस समय लगाना चाहिए। घर में झाड़ू पोछा लगाने का उचित समय पहले चार बताए गए हैं। पहले चार करें और रात के चार पहर में माना जाता है झाड़ू लगाने से दरिद्रता अपने पैर पसार लेती है। हमने बताया कि द मॉडर्न युग में अगर पॉसिबल नहीं है वह आप मजबूर हैं तो दोस्तों आपको बहुत वहम विचार रखने की जरूरत नहीं है। शांत रखे दिमाग को, मेन बात होती है घर को साफ रखना, क्लीन रखना, ताकि माता लक्ष्मी अपने घर में पैर पसार सके, माता लक्ष्मी उस घर में अपना निवास स्थान बना सके, परमानेंट निवास बनाए।
इसलिए सबसे मेन होता है घर में माता लक्ष्मी के रहने के लिए साफ सुथरा स्थान बना के रखना। उसके लिए आप झाड़ू रात को निकाले, लेकिन दोस्तों कचरा बाहर ना फेंके को झाड़ू लगाते समय कभी भी पाव से झाड़ू को स्पर्श नहीं करना चाहिए, ऐसा माना जाता है। उन्हीं पाव से चलकर अलक्ष्मी घर में स्थान बनाती है। दोस्तों ये सुनने में वहम विचार वाली बात हो सकती है, पर अगर हम साइंटिफिकली नॉर्मली सोचे तो झाड़ू में क्या होता है, सब प्रकार की गंदगियां होती है, सब प्रकार के जर्म्स होते हैं, कीटाणु होते हैं। जब आप झाड़ू में लगाते हैं आपके पैर गंदे हो जाते हैं। आपने अक्सर सुना घर पर मम्मी दादी को डांटते हुए कि अरे झाड़ू में पैर मत लगाओ, अरे उसने झाड़ू में पैर लगा दिया। दोस्तों वो इसलिए टंस होते थे क्योंकि उसको धर्म से जोड़ दिया गया। हाँ, पर असल बात क्या है, जब आप झाड़ू में पैर लगाते हैं आपके पैर गंदे हो जाते हैं। जो झाड़ू में इतने सारे जर्म्स होते हैं, गंदगियां होती हैं, वो सब आपके पैरों में लगती है और फिर उसी पैर से वो कीटाणु आपके पूरे घर चल जाते हैं, क्योंकि आप पूरे घर में घूमते होते हैं। इसलिए दोस्तों कभी भी झाड़ू में पैर नहीं लगाना चाहिए। झाड़ू में अगर पैर लग गया तो आपको इमीडिएटली धोना जरूर चाहिए। दोस्तों शाम को सूर्यास्त होने से पहले झाड़ू की मिट्टी को कभी भी घर से बाहर नहीं फेंकना चाहिए। शास्त्रों में इस मिट्टी को क्या बोलते हैं, ये मातृका मिट्टी मानी जाती है और इसे घर से बाहर निकालने पर लक्ष्मी माता घर से बाहर चली जाती और अलक्ष्मी का प्रवेश हो जाता। दोस्तों सदैव ही घर में झाड़ू को छुपा करके रखें। खुले स्थान पर झाड़ू रखना अपशगुन माना जाता है, इसलिए सदैव ट्राई करें उसे छुपा करके रखें। अब बात आती है हम छुपा के कहाँ रखें। पलंग के नीचे हम आपको झाड़ू रखने से मना करते हैं, पलंग के नीचे ना रखें। भोजन कक्ष में झाड़ू ना रखें, नहीं तो घर से अनाज बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। साथ ही साथ स्वास्थ्य संबंधी का सामना करना पड़ सकता है। अगर कोई बच्चा अचानक घर में झाड़ू लगाने लगे तो समझ जाइए कि मेहमान आने वाला है। ये सब झाड़ू से जुड़े हुए शगुन और अपशगुन है। सूर्यास्त से पहले घर में नियमित रूप से पोछा लगाने से आपके घर में माता लक्ष्मी का निवास होने लगता है। पुरानी मान्यताएं ऐसी होती है कि गुरुवार के दिन घर में पोछा ना लगाएं, ऐसा करने से माता लक्ष्मी रूठ जाती है। शेष सभी दिनों में पोछा करना चाहिए। तो दोस्तों आज के जमाने में पॉसिबल नहीं है। ध्यान रखना कि कौन से दिन पोछा लगाएं ना लगाएं। तो आप अगर बहुत ज्यादा मानते हैं तो आप इस चीज में केयर कर सकते हैं। पोछा लगाने पानी में ट्राई करें कि रोज एक डब्बा जैसे आप रखते हैं वैसे एक डब्बा रख दें। रोज एक चम्मच आधा चम्मच नमक डाल दें। सस्ता वाला नमक ले आए, समुद्री वाला खड़ा नमक डब्बे में भरकर रख दें। बीस पच्चीस रुपए में आपका एक महीना चल जाएगा। वो नमक रोज आधा चम्मच आप पानी में डलवाएं और उससे पूरा घर रोज पहुंचवाएं। अगर रोज आपको याद भी ना रहे तो शनिवार रविवार जिस भी दिन आपको याद आए।
उस दिन बिना वहम विचार के पोछे के पानी में खुशी खुशी वो नमक डाल दें और आप देखेंगे कि आपके घर से सारी नेगेटिव एनर्जी दूर हो जाती है और आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी का वास हो जाता है। ध्यान रखें, अगर आप रहते हैं तो अक्सर ऐसा होता है कि अगर गार्ड नहीं हो और हमारे बंगले का गेट कभी खुला रह जाए तो गाय भैंस आदि जानवर घुस जाते हैं। तो दोस्तों, ऐसे में कभी भी गाय या कोई भी जानवर को झाड़ू से नहीं मारना चाहिए, उनको सदैव स्टिक से धीरे धीरे ताड़ के बाहर करना चाहिए। अगर आपके घर में से कोई भी व्यक्ति शुभ कार्य के लिए निकले तो उसके बाद तुरंत आपको घर में झाड़ू नहीं मारना चाहिए, कम से कम आधे घंटे के आप झाड़ू लगवाएं। दोस्तों, झाड़ू को कभी भी खड़ी करके ना रखें, ये अपशगुन माना जाता है। और अगर आप गृह प्रवेश कर रहे हैं और आप चाहते हैं आपके लिए आपका नया घर बिल्कुल लकी हो जाए तो नए घर में सदैव झाड़ू लेकर के अंदर जाना चाहिए। इससे नए घर सुख समृद्धि और बरकत बनी रहती है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे एक नई वीडियो में। लेकिन जाने से पहले कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिख दें ताकि प्रभु श्री राम की कृपा सदैव आप और आपके परिवार पर बनी।